जब हम m.s word पे कोई भी पिक्चर इंसर्ट करते हैं, पर वो हमारे अकॉर्डिंग मूव नहीं होती है तो उसको मूव कराने के लिए सबसे पहले हमें एक पिक्चर इंसर्ट करनी होगी। हम एक पिक्चर इंसर्ट करेंगे, उसके बाद एक न्यू टैब खुलेगा पिक्चर फॉर्मेट। पिक्चर फॉर्मेट में जाने के बाद हमें सिलेक्ट करना है रैप टेक्स्ट। रैप टेक्स्ट का जो फोर्थ ऑप्शन है थ्रो, हमें थ्रो पर क्लिक करना है। थ्रो पर क्लिक करने के बाद आप पिक्चर को इजीली अपने अकॉर्डिंग मूव कर पाएंगे। जहाँ भी आपको उसे प्लेस करना है आप इजीली कर पाएंगे। ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। बाय।